नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित्रा और आप देख रहे हैं hi tech technical expert Rao ji YouTube channel. दोस्तों आप देख रहे हैं समर्सिबल मोटर वाइंडिंग का दूसरा पार्ट। जी हां दोस्तों, ये टेक्समो साढ़े सात एच पी चौबीस SLOT की मोटर है और इसका अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा सबसे ऊपर। तो देखिए अब हम पहले अब हम नीचे की तरफ आठ SLOT छोड़ेंगे, चार खाली और चार भरे हुए, और एक से दस पिच बना के कॉयल डालेंगे अगले सेट की। तो हमने इसमें टोटल एक सेट कंप्लीट डाल दिया था, टोटल तीन सेट होते हैं। अब हम दूसरे सेट की पहली कॉयल इसके अंदर डालेंगे। ठीक है दोस्तों, तो पहले पार्ट में हमने इसका सारा डेटा और कॉयल कैसे डालते हो सब कुछ बता दिया है। अब देखिए दूसरे सेट की आप पहली कॉयल इस तरह से लेनी है और उसका जो प्रथम तार है, जो कि फर्स्ट तार इनर तार बोला जाता है, उसको इस तरह से इस पे लपेट देना है आगे की तरफ। अब देखिए दोबारा से देखिए, नीचे की तरफ हमने आठ SLOT छोड़े हैं, चार भरे हुए हैं एक साइड और चार खाली हैं एक साइड। अब इसके ऊपर इसी तरह कॉयल डालेंगे। इनर तार जो है वो लेफ़्ट साइड में रहना चाहिए और इस कॉयल का आउटर तार भी लेफ़्ट साइड ही निकलना चाहिए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब कॉयल को आराम से आगे की तरफ धकेल के डाल देना है। अब दूसरी साइड से देखना, यहाँ पे हमारा निकल गया है। इस साइड हमको राइट दिख रहा है, लेकिन ये लेफ़्ट साइड से डाला गया था, तो इस साइड उल्टी है मोटर, तो इससे इस साइड आपको राइट में दिखेगा। मोटर को घुमा देंगे तो आपको लेफ़्ट में दिखेगा। अब देखिए एक बांस की फरचट की मदद से या एक लकड़ी की फरचट की मदद से आप इस इन तारों को अच्छी तरह से SLOT के अंदर डाल लें और फिर कागज़ हटाएं। कागज़ हटाने के बाद इस पे लकड़ी की या इस अंदर जो भी स्टिक निकली है वो आप इसके अंदर डाल सकते हैं। इसके अंदर प्लास्टिक की है तो हम प्लास्टिक की ही इसमें डालेंगे। आप लकड़ी की भी डाल सकते हैं, उससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, बस साइज़ देख के डालना होता है।
अगर ढीली रहती है स्टिक तो हमको टाइट डालना पड़ता है। तो ये स्टिक भी साइज़ की आती हैं, अलग-अलग साइज़ की आती हैं। अब हम दूसरी तरफ से कागज़ हटाएंगे और इसके अंदर स्टिक लगाएंगे। तो ये प्लास्टिक की स्टिक है, ऊपर से जंग इसमें जमा हुआ था वो आपको दिख रहा है इस पर। अब देखिए कॉइल को अच्छे से करना है जैसे पहले किया था। तो दोस्तों एक बार मैं फिर से इसका डेटा रिपीट कर देता हूँ। टेक्समो साढ़े सात एच पी मोटर है, चौबीस SLOT की, अट्ठाईस सौ अस्सी आर पी एम में। कॉइल साइज़ है पैंतीस INCH छोटी कॉइल, और बड़ी कॉइल का साइज़ है अड़तीस INCH. टर्न है चौबीस, गेज है वन थ्री, पिच है एक से दस, एक से बारह, कनेक्शन है स्टार। अब देखिए हमने मोटर को फिर से अपनी साइड घुमा लिया है। अब देखिए एक से दस में हमने कॉइल डाली है। अब हम एक से बारह में पेपर डाल रहे हैं। ये टेम्परेरी पेपर है, ये बाद में हटा लिए जाते हैं। जो मेन SLOT पेपर होते हैं वो नीचे डले होते हैं। तो ये पेपर हम इसलिए डालते हैं ताकि हम तार जब भी डालें कॉइल का तो वो कटे नहीं, वो पंचर ना हो। तो आपको दूसरी कॉइल लेनी है। तो आप पहली कॉइल देख सकते हैं, पहली कॉइल का जो आउटर तार है वो लेफ़्ट साइड निकला हुआ है। अब दूसरी कॉइल का आउटर भी वो लेफ़्ट साइड ही रखना है और कॉइल को डाल देना है, तो इससे आपकी कॉइल सही चली जाएगी। तो ये आपको ध्यान रखना है। जो पहली कॉइल हमने डाली है उसका जो आउटर निकला हुआ है वो इस, इस कॉइल के राइट साइड में चला जाएगा। जो लेफ़्ट तार निकला हुआ है आउटर तार पहली कॉइल का, वो इस कॉइल के राइट में चला जाएगा और जो हम कॉइल डाल रहे हैं इसका आउटर लेफ़्ट में निकल जाएगा। तो इस तरह से कॉइल हमारी सीधी डल जाएंगी। तो आपको इन मोटर का अगर डायग्राम चाहिए तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर सकते हैं, किन किन मोटर का और किन किन चीज़ों पे आपको डायग्राम चाहिए तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। मैं इस वीडियो का अगला पार्ट अपलोड करने के बाद तुरंत डायग्राम की वीडियो अपलोड करूंगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा मुझको कमेंट चाहिए। तो देखिए कॉइल को इस तरह से धकेल लीजिए। हर तरह की मोटर का डायग्राम की वीडियो मैं अपलोड चैनल पे करूंगा क्योंकि वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
डायग्राम की वीडियो तो मैं इस पार्ट में भी दिखा सकता था, लेकिन उसमें आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट होता, वीडियो ज़्यादा लंबी बनती तो हमारा भी टाइम ख़राब होता और आपका भी। तो इसलिए वीडियो को छोटे करने के चक्कर में हमने इसमें डायग्राम नहीं बताया। तो हम डायग्राम की अलग से वीडियो बना के अच्छे से समझाएंगे, ठीक है। तो 20 से 30 मिनट की डायग्राम की वीडियो हो सकती हैं, लेकिन आपको अच्छे से इसमें समझ में आ जाएगा। तो अब अच्छी तरह से स्टिक लगा लीजिए और कॉइल को अच्छे से सेट कर लीजिए। जो 3 फेस की 24 SLOT की मोटर होती हैं वो सभी इसी प्रकार से रिवाइंड की जाती है। इस वीडियो का तीसरा पार्ट भी हम जल्द अपलोड करेंगे, कल या परसों में आपको मिल जाएगा। और उसको देखने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जा सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन जैसे ही वीडियो का आप ओपन करेंगे तो उसमें सबसे ऊपर आपको लिंक मिल जाएंगे। पहले पार्ट का लिंक भी मिल जाएगा इस वीडियो का और तीसरे पार्ट का भी, दूसरा तो आप देख रहे हैं, ठीक है। तो देखिए दो कॉइल हमने डाल लिए हैं, दूसरे सेट के दो कॉइल हमने डाल लिए हैं। अब मोटर को हमने देखिए घुमा दिया है ऊपर की तरफ। अब जस्ट इसके नीचे की तरफ एक एक SLOT छोड़ देना है, एक लेफ्ट एक राइट, और जस्ट उसके नीचे लेफ्ट राइट आपको पेपर डाल देने हैं। तो वो SLOT इसलिए छोड़ेंगे क्योंकि 1 से 12 की कॉइल डलेगी इसलिए, ठीक है। और नीचे की तरफ आपको 8 SLOT छोड़ने हैं, हमेशा 4 भरे हुए और 4 खाली, ठीक है। नीचे की तरफ आपको 8 SLOT छोड़ने हैं और कागज़ डालने हैं 1 से 10 में, फिर 1 से 12 के लिए 2 SLOT छोड़ देने हैं ऊपर। अब देखिए, अब आपको अपने सेट की 2 कॉइल डाल दी और 2 बची है। अब सबसे छोटी वाली कॉइल लेनी है, पहले छोटी डलेगी फिर बड़ी डलेगी फिर छोटी डलेगी फिर बड़ी डलेगी, तो इस तरह से। वैसे चारों कॉइल आपस में कनेक्ट होती है, तो आपको ये चीज़ ध्यान देने ज़रूरी है इन चीज़ों पे। तो देखिए पहले अच्छे से इसको पतला कर लें कॉयल को, ताकि ये आराम से अंदर चली जाए। अब इसका जो प्रथम तार है उसको बांध लीजिए और लेफ़्ट साइड जाना चाहिए इनर तार, लेफ़्ट साइड ही रखें और आउटर को भी लेफ़्ट साइड ही रखना है। और इस तरह से एक साथ ताकत लगा लगा के एक टाइट पकड़ के तारों को एक साथ झटके से ताकत लगा के अंदर की तरफ धकेलना है। ठीक है दोस्तों, अब दूसरी साइड से को तार दबा देने हैं फरसट की मदद से, लकड़ी के मदद से, और कागज़ को फिर निकाल लेना है और फिर स्टिक लगा देना है। अब आपको इस पर स्टिक लगाना है। तारों को शुरू से थोड़े से दबा लीजिए ताकि स्टिक एक बार अंदर चला गया तो फिर वो लास्ट तक चला जाएगा और तार कोई भी उठे हुए नहीं होने चाहिए। अब स्टिक पे आप लकड़ी की मदद से उसको आगे धकेल सकते हैं। आपको कोई भी पैनी चीज़ का यूज नहीं करना है, जैसे कि धातु से बनी, लोहे से बनी, पीतल से बनी, सिल्वर से बनी, तांबे से बनी, कोई भी वस्तु का इसमें यूज आपको नहीं करना है। अगर आपने इसमें यूज किया, अगर वो आपके तारों से टकराया या पहना है तो हो सकता है आपके तार कट जाएं, पंचर हो जाएं और फिर आप दोबारा से पंचर फिरें। तो इसलिए आपको ऐसी चीज़ों का यूज नहीं करना। इसमें लकड़ी, रबड़ और प्लास्टिक की चीज़ों का ही इसमें यूज करना है। और जब भी आप साइड में तार टाँके तो हमने देखी कॉइल को टाँक रखा है तो उस पर भी हमने प्लास्टिक रबड़ लगा रखा है। तो अब देखिए, अब जस्ट ऊपर की तरफ हमने कागज़ डाल लेने हैं। एक कॉइल डालने के बाद, सॉरी तीसरी कॉइल डालने के बाद तो ये एक सौ एक से बारह के हमने जो SLOT छोड़े थे खाली, तो उसमें हम ये कॉइल डालेंगे बची हुई। अब ये देखिए, इस कॉइल के दोनों तार कनेक्ट हैं, क्योंकि ये बड़ी कॉइल है, बीच की कॉइल है, इसलिए। तो अब आप कंफ्यूज ना हो, आपको ये देखना है जो कॉइल आपने पहले डाल ली है छोटी वाली तीसरे नंबर की, तो उसका जो आउटर निकला हुआ है वो इस कॉइल के, जो उसका आउटर जो निकला हुआ है लेफ्ट से, तो इस कॉइल के वो राइट में चला जाना चाहिए। और इस, इस कॉइल का फिर जो आउटर निकलेगा वो लेफ्ट साइड ही निकलेगा हमेशा की तरह। तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ती है। और आप कॉइल को एक साथ धक्का लगा के धीरे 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 आगे की तरफ धकेल सकते हैं। तो इस तरह से आपके चार तार बाहर निकल जाएंगे, क्योंकि अभी दो सेट डले हैं, टोटल छः तार बाहर निकलेंगे। और तीसरा सेट कैसे डालते हैं तो वो अगले पार्ट में आप देख सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक डाल दिया तो वहाँ से आप देख सकते हैं। तो अब इसी प्रकार से आपको कागज़ निकालना और स्टिक लगाना है और कॉइल को अच्छे से फिर सेट करना है। दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सबको इसका फ़ायदा हो सके, सभी भाइयों को। अपने व्हाट्सअप, फेसबुक वगैरह वगैरह सोशल नेटवर्क पे आप इसे डाल सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट चाहिए ताकि मैं आगे भी आपकी पसंद की आपकी वीडियो बना सकूं। और अब मैं थ्री फेस मोटर के डायग्राम की वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपलोड करूंगा कि कैसे इसकी वाइंडिंग की जाती है। डायग्राम के हिसाब से आपको थोड़ा समझा देता हूं, जो आपके मन में थोड़ा सा भी कन्फ्यूजन है, कंफ्यूज हो जहां भी आप अटके हुए हो वो आपका क्लियर हो जाएगा। कनेक्शन की तो मैंने वीडियो पहले भी डाल दी है सभी तरह की, तो कनेक्शन में आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी, उस वीडियो को देख लेना, नहीं देखी है तो। अब देखिए कॉइल को सेट अच्छे से कर लीजिए।
हमारे दो सेट डल के कंप्लीट हो गए। अब हमारा लास्ट एक सेट बचा है, उसको भी हम डाल देंगे, तो वो अगले पार्ट में हम डालेंगे। तो दोस्तों अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को भी चालू ज़रूर कर लें, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन द्वारा आसानी से मिल जाए। और पुराने भाइयों से भी रिक्वेस्ट है, पुराने जो हमारे फैमिली मेम्बर हैं, तो अगर उन्होंने भी सब्सक्राइब चैनल को किया हुआ है और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन नहीं किया तो वो भी ऑन ज़रूर करें। ठीक है भाई, तो इस तरह से हमारे दो सेट डल के कंप्लीट हो गए हैं। तो अगले पार्ट में हम आपको बताएंगे कि तीसरा सेट कैसे डालते हैं। फिर मिलते हैं अगले पार्ट में। जय हिंद, जय भारत।